पाकिस्तान के उत्तर पश्चिम में चित्राल जिले में हिंदुकुश पर्वत से घिरी एक घाटी है जिसे कलाश घाटी कहते हैं। रहस्य और रोमांच से भरी इस घाटी में एक खास समुदाय रहता है जो देखने में आम पाकिस्तानियों से एकदम अलग है। ये गैर मुस्लिम समुदाय है जो यहाँ हजारों साल से रहता आ रहा है। कट्टरवादियों के द्वारा काफी समय तक कलाश के लोगों को मुसलमान बनाने की कोशिश की गई, मगर मुश्किल हालातों के बाद भी ये समुदाय अपना धार्मिक अस्तित्व बचाने में सफल रहा। बेहद खूबसूरत दिखने वाले कलाश के ये लोग संगीत और उत्सव प्रेमी होते हैं। इनके तीन उत्सव Chilam Joshi, Choimus और Uchal आज विश्व भर के पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र है। कलाश लोगों की संस्कृति अपने इर्द गिर्द के लोगों से बिल्कुल भिन्न है। ये कई देवी देवताओं में विश्वास रखते हैं। कलाश समुदाय के लोगों का सफेद रंग और नीली आंखें देखकर भारत में अंग्रेजी राज के जमाने में इतिहासकारों का कहना था कि ये सिकंदर की फौज में शामिल यूनानियों के वंशज हैं, जो तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व सिकंदर की फौज के साथ भारत आए थे और यहीं बस गए। लेकिन आधुनिक युग में डी एन ए तकनीक ने साफ कर दिया कि कलाश समुदाय के लोगों का सिकंदर की फौज या यूनानियों से कोई लेना देना नहीं है। भारत के उत्तर में हिमालय से लेकर हिंदुकुश पर्वत तक अनेक आदिवासी समुदाय रहते थे। ये आदिवासी लोग हिंदू धर्म के अति प्राचीन स्वरूप के अनुयायी थे और प्रकृति पूजा करते थे। भारत पर मुस्लिम शासन के दौरान ऐसे अधिकांश कबीले वालों को या तो मार दिया गया या उनका धर्म परिवर्तन हो गया। हिंदुकुश पर्वत पर एक समुदाय किसी तरह अपना अस्तित्व बचाने का संघर्ष कर रहा था। मुस्लिम समाज के लोग इन्हें काफिर कहकर बुलाते थे और हिंदुकुश पर्वत पर जहां ये रहते थे उस जगह को काफिरिस्तान कहा जाता था। साल अठारह सौ छिहत्तर में अफगानिस्तान भारत से अलग हुआ तो काफिरिस्तान का ज्यादातर भाग अफगानिस्तान में चला गया। साल अठारह सौ पंचानवे से अठारह सौ छियानवे के दौरान अफगानिस्तान के अमीर अब्दुर्रहमान खान ने काफिरिस्तान पर बहुत जुल्म ढाए और यहाँ रहने वाले सभी हिंदुओं का धर्म परिवर्तित करके वहाँ नूरिस्तान प्रांत बनाया। भारत अफगानिस्तान बंटवारे के बाद कलाश घाटी भारत के हिस्से में आई और यहाँ रहने वाले कलाश लोगों को ब्रिटिश हुकूमत का प्रोटेक्शन मिला। इस प्रोटेक्शन की एक वजह ये भी थी कि अंग्रेज इन्हें अलेक्जेंडर यानी सिकंदर का वंशज मानते थे। भारत पाकिस्तान के बंटवारे के बाद कलाश घाटी पाकिस्तान का हिस्सा बनी और एक बार फिर इस समुदाय पर धर्म परिवर्तन का खतरा मंडराने लगा। इस दौरान बहुत से कलाशी लोग जबरन मुसलमान बनाए गए, लेकिन एक बार फिर अलेक्जेंडर के वंशज वाली थ्योरी काम आई और अंतर्राष्ट्रीय दबाव बनने के बाद पाकिस्तान सरकार को मजबूरन कलाश समुदाय को प्रोटेक्शन देना पड़ा। आज कलाश के लोग स्थानीय मुस्लिम लोगों के साथ घुल मिल कर रहते हैं।
उनकी इस रंग बिरंगी संस्कृति और सभ्यता को देखने के लिए दूर दूर से पर्यटक आते हैं। जैसे अपने देश में किसान फसल के बाद उत्सव मनाते हैं, वैसे ही कलाश के लोग फसल कटाई के बाद अनाज और प्रकृति की पूजा के लिए साल में तीन बार उत्सव मनाते हैं। यहाँ सर्दियों में होने वाले एक ऐसे ही उत्सव Choimus में विवाह योग्य लड़कियां अपने लिए वर पसंद करती हैं। इस उत्सव को देखने के लिए बड़ी तादाद में पर्यटक यहाँ आते हैं। कलाश घाटी के ये लोग मानव सभ्यता की अमूल्य धरोहर हैं और इनकी संस्कृति की रक्षा करना अब हम सबका दायित्व है।